हेलो फ्रेंड्स पमी की रसोई में आप सबका स्वागत है चलिए आज हम बनाते हैं राम जी स्पेसल पेरा आज हमारे भगवान जी घर आ रहा है तो कुछ अच्छा तो बनाना चाहिए न और हमारे लाइफ का सबसे बेश्ट दिन है तो चलिए हम ये भूग प्रसाद बनाते ये मैंने ले लिया है दो लीटर दूद और इसे हम ऐसे ही चलाते हुए जब तक पूरा इसका अच्छा से मावा नहीं बन जाता हमें चलाते रहना है नहीं तो होता क्या है बीच में जो है न ये ऐसे अगर चलाना बंद कर देते हैं तो नीचे से जलने लगेगा हमें लगा अरे सामने में ऐसा दिन आया है तो इसलिए न जो भी होता है आपसे जैसा भी भोग बन सकता है आप बना के और ऐसे चड़ाएं ये बहुत ही आसानी से बनेगा और जैसे बाजार से हम लाते हैं खरिद के तो इससे अच्छे से घर में बन भी जाएगा आसानी से देखे इसमे कूटके और इसका हम छिलका नहीं डालेंगे इसमें इसका हमने वो दाना डाल दिया है और ऐसे चलाते हुए कितना अच्छा सी ये गाटा हो गया है ना ऐसे चलाते हुए इसमें हमें अब चीनी डाल देना है और ये चीनी ऐसे चलाएंगे तो जब इसको हम बराबर चलाते इसे चलाना जब बंद करेंगे तो ये नीचे से जलने लगता है फिर चलाते हुए देखी कितना अच्छा आया है ना इसका कलर अगर इसमें चाहे न आप तो हलका जो पीला वाला कलर होता है फूट कलर आप वह भी डाल सकते हैं मैंने इसमें कलर नहीं डाला मैं ऐसे ही बना रही हूं देखिए ऐसे चलाते हुए हम इसका एकदम अच्छा सा जो है पेरा वाला मावा तयार करना है जिससे चलाते हुए जब यह एकठा होने लगेगा ना तो लग जाएगा जोहां पेरा के लिए अभी मावा तयार हो गया और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो पर भी ज्यादा अच्छा भी बनेगा घर का दूद का है बन भी जाएगा आसानी से इसमें ज्यादा कोई मेहनत भी नहीं पड़ता है यह देखिए हमारा मेवा बनने लगा है इसे ऐसे हम चलाते हुए अच्छे से पुरा सूखा मेवा तयार करेंगे नेगीला गिला में फ पूडा ही एकठा होने लगेगा नहीं फिर वो पेरा के लिए तैयार हो जाता है देखिए हम इसे चलाते हुए ऐसे ही करके यह हो गया अब हम इसे किसी ठाली में निकाल लेंगे पहले हमने इसमें घी लगा दिया था अब हम उसमें ये सारा जो है ये मेवा को निकाल लेंगे फ्रेंड्स अगर मेरी वीडियो आप लोगों को पसंद आती है मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और प्लीज कमेंट वाक्स में जरूर बताए मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगती है ये देखे हम इसे ऐसे फैला के और इसे ठंडा होने देंगे हमारा खोया ये बन के अच्छे से तयार हो गया अब हम इसका ये गूल गूल ऐसे लड़ू बना लेंगे और ये मैंने इसका छोटा सा पेरा वाला साचा लिया है इसमें डीजाइन बहुत अच्छे से बनेगा उसमें साचे में थोड़ा से घी लगा के फिर हम इसे हलके हाथों से ऐसे दवा के और इसका पेरा बनाएंगे ये देखिए ऐसे करके हम सारे पेरे को तयार कर लेंगे ऐसे लेना है लेकिन इसे पूरा ठंडा नहीं होने देंगे हलका गरम में ही बनाएंगे न तो जल्दी जल्दी से बन जाएगा नहीं तो ये ठंडा होगा न तो टाइट हो जाएगा फिर देखिए ऐसे करके हमें ये पेरा ऐसे करके इसमें डालके हम दबा के और इसका पेरा बना लेंगे ऐसे आप अगर साचा नहीं है तो आप हाथों के बीच में भी ऐसे हलके हाथों से दबा के बना सकते हैं भी अच्छा ही बनता है लेकिन ये थोड़ा देखने में मेरा अच्छा लगड़ा है देखिए हमारा पेरा बन के तयार हो गया है ऐसे ही आप पेरा बनाईए और भगवान जी को अच्छे से भोग लगाईए जैसरी राम